सूत जी कहते हैं, उस समय पृथ्वी की बात सुनकर भगवान नारायण ने कहा, जगत को आश्रय देने वाली देवी, मैं अब स्वर्ग में सुख देने वाले साधनों को तुम्हें बताऊँगा। मैं श्रद्धा रहित प्राणी के सैकड़ों यज्ञों और हज़ारों प्रकार के दान आदि धर्म से संतुष्ट नहीं होता और ना मैं धन से ही प्रसन्न होता हूँ। किंतु माधवी, यदि कोई व्यक्ति चित्त को एकाग्र करके श्रद्धापूर्वक मेरा ध्यान स्मरण करता है, वे चाहे बहुत दोषों से युक्त भी क्यों नहीं हो, मैं उसके व्यवहार से सदा संतुष्ट रहता हूँ। पृथ्वी देवी, जो अत्यंत बुद्धिमान पुरुष मुझे आधी रात अंधकारपूर्ण समय, मध्यान्ह में अथवा अपराह्न के समय निरंतर नमस्कार करते हैं, मैं उन पर सदा संतुष्ट रहता हूँ। मेरी भक्ति में व्यवस्थित चित्त वाला भक्त कभी भक्ति से विचलित नहीं होता। द्वादशी तिथि के दिन मेरी भक्ति में तत्पर रहकर जो लोग उपवास उपवास करते हैं, मेरी भक्ति के परायण वे पुरुष मेरे साक्षात दर्शन प्राप्त कर लेते हैं। सुंदरी, जो ज्ञानवान एवं गुणज्ञ तथा जिसका हृदय भक्ति से ओतप्रोत है, ऐसे मनुष्य इच्छा अनुसार स्वर्ग में वास करते हैं। सुमुखी, मुझे पाना बड़ा कठिन है। थोड़े प्रयास से मुझे कोई प्राप्त नहीं कर सकता। भक्त जिन कर्मों के फल स्वरूप मेरा दर्शन पाते हैं, अब उन कर्मों का तुमसे वर्णन करता हूँ। जो श्रद्धालु व्यक्ति द्वादशी तिथि के दिन उपवास करते हैं, वे मेरा दर्शन प्राप्त कर लेते हैं। जो उपवास करके हाथ में एक अंजलि जल लेकर ओम नमो नारायणाय कहकर सूर्य की ओर देखते हुए जल से उन्हें अर्घ्य प्रदान करते हैं, उनकी अंजलि से जल की जितनी बूंदें गिरती हैं, उतने हज़ार वर्षों तक वे स्वर्गलोक में प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। जो धर्मात्मा पुरुष द्वादशी तिथि में विधि के साथ यत्न पूर्वक मेरी उपासना करते हैं तथा श्वेत पुष्पों एवं सुगंधित धूप से मेरी अर्चना करते हैं और मंदिर में मेरी स्थापना करके पूजा करते हैं, उन्हें जो गति मिलती है वह सुनो। उज्जवल वस्त्र धारण कर मंत्र उच्चारण पूर्वक मेरे सिर पर पुष्प अर्पण करना चाहिए। मंत्रों के भाव इस प्रकार हैं। भगवान श्री हरि परम पूज्य एवं मान्य पुरुष हैं। वे पुष्पों को स्वीकार करें एवं मुझ पर प्रसन्न हो जाएँ। भगवान विष्णु व्यक्त और अव्यक्त गंध को स्वीकार करने वाले हैं। ऐसे भगवान विष्णु के लिए मेरा बारंबार नमस्कार है। वे सुगंधों को पुनः पुनः स्वीकार करें। भगवान अच्युत अपनी शरण में आए हुए भक्त की बात को सुनकर प्रसन्न हो जाते हैं।
उन्हें मेरा नमस्कार है। वे जगत व्याप्त सूक्ष्म गंध तथा मेरे द्वारा अर्पित किए हुए धूप को ग्रहण करते। जो मेरा उपासक शास्त्रों का श्रवण करके मेरे लिए ही कार्य संपादन करता है, वे मेरे लोक में जाने का अधिकारी होता है। वहाँ वह चार भुजा वाला होकर शोभा पाता है। देवी, जो मंत्रों द्वारा मेरी पूजा करता है, वह मुझे बड़ा प्रिय लगता है। तुम्हारी प्रसन्नता के लिए ये सब उत्तम प्रसंग मैंने तुम्हें कह सुनाया। सावा, सत्तू, गेहूँ, मूंग, धान, याव, तीना और कंगुनी, ये परम पवित्र अन्न है। जो मेरे भक्त पुरुष इन्हें खाते हैं, उन्हें शंख, चक्र, हल और मूसल आदि सहित मेरे चतुर्व्य स्वरूप का दर्शन प्राप्त होता है। वसुंधरे, अब मोक्षकामी ब्राह्मण का कर्म बतलाता हूँ, उसे सुनो। मेरे उपासक ब्राह्मण को अध्यापन आदि छह कर्मों में निरत रहकर अहंकार से सदा दूर रहना चाहिए। उसे लाभ और हानि की चिंता छोड़कर इंद्रियों को वश में रखकर भिक्षा के आहार पर जीवन बिताना चाहिए। उसे सदा मुझसे प्रीति वाले कर्म करने चाहिए और पिशुनता अर्थात चुगली आदि से सर्वथा दूर रहना चाहिए। शास्त्र के अनुसार करें, बालक, युवा और वृद्ध सब के लिए समान धर्म है। वसुंधरे, एकाग्रचित होना, इंद्रियों को वश में रखना और इष्ट अपूर्त कर्म करना, वेदोक्त यज्ञों का अनुष्ठान करना, बगीचा लगाना, कूप, तालाब आदि का निर्माण करना ब्राह्मण का स्वाभाविक गुण होना चाहिए। ऐसा करने वाला ब्राह्मण मुझे प्राप्त कर लेता है। अब मेरी उपासना में तत्पर रहने वाले मध्यम श्रेणी के क्षत्रिय के कर्तव्य धर्मों का वर्णन सुनो। वह दान देने में शूर, कर्म की जानकारी रखने वाला, यज्ञों में परम कुशल, पवित्र क्षत्रिय मुझसे संबंध रखने वाले कर्मों में ज्ञानवान तथा अहंकार से शून्य हो। वह थोड़ा बोले, दूसरे के गुणों को समझे, भगवान जी में सदा प्रीति रखे, विद्या गुरु से किसी प्रकार मन में द्वेष नहीं करे और कभी कोई निंदित कर्म नहीं करे। उसे स्वागत, सत्कार आदि करने में कुशल तथा कृपणता से दूर रहना चाहिए। देवी, इन गुणों से संपन्न क्षत्रिय भी मुझे निसंदेह प्राप्त कर लेते हैं।
अब मैं अपनी उपासना या भक्ति में संलग्न रहने वाले वैश्यों के कर्म बतलाता हूँ। मेरे भक्ति मार्ग का नित्य अवलंबन वैश्य का धर्म है। उसके मन में धन के प्रति विशेष लोभ, लाभ और हानि के भाव नहीं उठने चाहिए। वह ऋतुकाल में ही अपनी स्त्री के पास जाए, वह अपने अंतःकरण में सदा शांति संतोष बनाए रखे, वह मोह में ना पड़े, पवित्र एवं निपुण रहकर व्रतों के अवसर पर उपवास करे तथा सदा मेरी उपासना में रुचि रखे। वह नित्य गुरु की पूजा करे तथा अपने सेवकों पर दया रखे। इस प्रकार के लक्षणों से संपन्न जो वैश्य अपने कर्मों का संपादन करता है, उसके लिए ना तो मैं कभी अदृश्य होता हूँ और ना वह कभी मेरे लिए। अर्थात मेरा और उसका सदा साक्षात संबंध बना रहता है। माधवी, अब मैं शूद्र के उन कर्मों का वर्णन करता हूँ जिसका संपादन करके वह मुझमें स्थित हो जाते हैं। जो शूद्र दंपति स्त्री और पुरुष दोनों मेरी उपासना सदा भक्ति भाव से करने वाले हों, भागवत मत अनुयायी देश और काल की जानकारी रखते हों, रजोगुण और तमोगुण के प्रभाव से मुक्त हों, अहंकार रहित शुद्ध हृदय, अतिथि सेवी, विनम्र तथा सबके प्रति श्रद्धालु, अति पवित्र, लोभ और मोह से दूर और बड़ों को सदा सादर नमस्कार करने वाले, ऐसे मेरे स्वरूप का ध्यान करने वाले हों तो मैं हजारों ऋषियों को छोड़कर उन्हीं पर रीझ जाता हूँ। देवी, तुमने जो चारों वर्णों के कर्म मुझसे पूछे थे, मैंने उनका वर्णन कर दिया। इस प्रकार मेरी उपासना से संबंध रखने वाले गुणों का जिसने भक्ति के साथ अनुष्ठान कर लिया, वह मुझे पाने का अधिकारी है।